इक्यावन साल बाद हरियाणा यूपी का सीमा विवाद सुलझेगा, यमुना में पैमाइश के बाद लगेंगे पिलर। दोनों राज्य के राजस्व विभाग अधिकारियों की टीम कर रही है पैमाइश। 1975 में लगे पिलर गायब हो गए, कुछ यमुना के बहाव में बहे, कुछ खनन माफिया ने उखाड़े। देख सकते हैं ये पिलर। यमुना की ज़मीन को लेकर विवाद 1972 में ज़्यादा उभरा था दोस्तों। केंद्र सरकार ने 1974 में सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज उमाशंकर दीक्षित की अध्यक्षता में कमेटी बनाई थी। नवंबर 1974 से जनवरी 1975 के बीच यमुना की मुख्य धारा के आधार पर सीमा तय करके पिलर लगाए गए थे। दोनों राज्यों ने सीमा की निगरानी नहीं की। राजस्व विभाग में रिकॉर्ड आज तक दुरुस्त नहीं हो पाया। एक ही गांव की एक ज़मीन का राजस्व रिकॉर्ड यूपी हरियाणा दोनों राज्यों के पास है। ऐसे काफ़ी विवाद हैं। सीमा पर लगे अधिकांश पिलर यमुना नदी की बाढ़ में बह गए, कुछ को खनन माफियाओं ने उखाड़ दिया। यमुना की धारा बदलते ही विवाद गहरा गया। हर साल फरमान, हर साल फसल की बिजाई और कटाई को लेकर मारपीट और फायरिंग तक हो जाती है दोस्तों। फसल की बिजाई और कटाई के ऊपर मारपीट होती है, फायरिंग होती है। हरियाणा और उत्तर प्रदेश के बीच यमुना किनारे की नौ हज़ार दो सौ पैंसठ एकड़ ज़मीन को लेकर इक्यावन साल से विवाद चल रहा है। अब ये सुलझ जाएगा। दोनों राज्यों के राजस्व विभाग के अधिकारी पैमाइशी कर रहे हैं। सीमा निर्धारित करने के लिए 1975 में दीक्षित अवार्ड के तहत लगाए गए पिलरों की पहचान व पैमाइश का दोबारा सीमा तय करके पिलर लगेंगे। दोबारा से पैमाइश चली हुई है, सीमा तय की जाएगी दोबारा से और दोबारा से पिलर लगाए जाएंगे। विवाद से निपटने के लिए हरियाणा के यमुनानगर, करनाल, पानीपत, सोनीपत, फरीदाबाद, पलवल और यूपी के सहारनपुर, शामली, बागपत, गाजियाबाद व ग्रेटर नोएडा की सीमा के करीब 146 गांव को राहत मिलेगी। हरियाणा के पाँच हज़ार छः सौ तैंतालीस एकड़ ज़मीन पर स्थिति स्पष्ट होने की आस है। अभी तक यहाँ कई बार हो चुकी है हिंसक झड़पें। 24 जाने गई, 1400 जख्मी हुए, 2000 से अधिक केस कोर्ट में हैं। सीमा विवाद को सुलझाने के लिए 6725 बैठकें हुई। 2019 में तय हुआ था कि जून 2020 तक पिलर लगा दिए जाएंगे।
हरियाणा की तरफ से पैमाइश हो चुकी है, यूपी की तरफ से पैमाइश हो रही है। वहीं पानीपत के तामसाबाद में हाई कोर्ट के आदेश पर 26 पिलर लगाए जा रहे हैं। 5 जुलाई को सुनवाई है। विवाद का कारण अवैध खनन से बदली है धारा। सीमा पर बसे गांव में विवाद का प्रमुख कारण अवैध खनन है। इससे यमुना नदी की धारा बदलती रहती है। इससे हर साल सरकार को पाँच हजार करोड़ के राजस्व का नुकसान हो रहा है। खनन के चलते कभी यमुना यूपी तो कभी हरियाणा की ओर से चली जाती है। इससे हरियाणा की ज़मीन पूरी यूपी की ओर चली जाती है तो यूपी के किसान कब्जा कर लेते हैं। दोनों राज्यों के लोग उस पर दावा ठोक देते हैं। ये कदम भी ज़रूरी, दोबारा विवाद ना हो। विवाद से निपटने के लिए हरियाणा को करीब पाँच हज़ार छः सौ तैंतालीस एकड़ ज़मीन मिलने की उम्मीद है। ऐसे ही यूपी को करीब छत्तीस सौ बाईस एकड़ ज़मीन मिल सकती है। पिलर लगने के बाद भी लगातार निगरानी होनी चाहिए। दोनों राज्यों में ज़मीन का रिकॉर्ड सुधारा जाए। सरकारें बैठकें बुलाकर इनका समाधान कराए। यूपी की तरफ से कर रहे पैमाइश निशानदेही में तीन सीजन लगेंगे। हाई कोर्ट का आदेश मानेंगे। खुद की ज़मीनें पर कब्जे, मजदूरी कर पाल रहे परिवार। 2018 में हुआ था नौ एकड़ ज़मीन को लेकर विवाद।